हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे हम अपने कंप्यूटर्स की टेम्परेरी फाइल्स को डिलीट कर सकते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, अगर हम अपने कंप्यूटर की टेम्परेरी फाइल्स या जंक फाइल्स को डिलीट ना करें तो टाइम के साथ साथ ये हमारे कंप्यूटर की स्पीड को स्लो कर सकती है और हमारे कंप्यूटर के डिस्क स्पेस को भी कम करती रहती है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे इसी के बारे में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Surjeet और आप देख रहे हैं Click Tak YouTube चैनल। अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो अब हम आ चुके हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पे। यहाँ पे हमें window button plus R press करना है और उसके बाद जो रन कमांड ओपन होगा उसमें स्क्रीन पे दी गई चारों फाइल्स को हम वन बाय वन सर्च करेंगे और उन फाइल्स को डिलीट करेंगे। चलिए सबसे पहले टाइप करेंगे T E M P temp और एंटर प्रेस कर देंगे और जो भी फाइल्स हमें दिखाई देगी उन सबको कंट्रोल ए के साथ सिलेक्ट करना है और शिफ्ट डिलीट का बटन दबाते हुए डिलीट करेंगे। Do this all items को टिक करके हम स्किप करते हुए आगे बढ़ेंगे, क्योंकि कुछ फाइल्स ऐसी होती है जो डिलीट नहीं होती है तो उनको हम स्किप कर देंगे। अब रन कमांड बॉक्स में टाइप करना है percentage T E M P temp percentage और एंटर करने के बाद जो भी फाइल्स हमें दिखाई देगी उनको कंट्रोल ए के साथ सिलेक्ट करते हुए एक बार फिर से शिफ्ट प्लस डिलीट का बटन दबाएंगे और इन सब फाइल्स को भी डिलीट कर देंगे स्किप का बटन दबाते हुए। इसके बाद हम कमांड बॉक्स में टाइप करेंगे रीसेंड और जो भी फाइल्स हमें दिखाई देगी एंटर करने के बाद उन सब फाइल्स को भी डिलीट कर देंगे। अब रन कमांड बॉक्स में टाइप करना है प्रीफेच। टाइप करने के बाद एंटर प्रेस करना है और जो फाइल्स हमें दिखाई देगी उनको हम कंट्रोल ए के साथ शिफ्ट और डिलीट का बटन दबाते हुए डिलीट कर देंगे। तो इसी के साथ हमारे कंप्यूटर की सारी टेम्परेरी फाइल्स डिलीट हो चुकी हैं। I hope friends आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।